पार्ट पाँच अजन्ता की चित्रकला का जो है पूरे Question answer का समाधान करेंगे। तो देखिए अजन्ता की चित्रकला चित्रकला राय कृष्ण दास द्वारा रचित है। देखिए इसमें जो है पहले हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न कर लेते हैं। जैसे कि दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों में से सही विकल्प चयन कीजिए। अजन्ता की चित्र, जो अजन्ता की गुफा किस प्रदेश में है? तो देखिए अजन्ता की जो चित्र चित्रकला है वो महाराष्ट्र में है। वो जो गुफा है वो कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में से करके टिक लगा दीजिएगा। उसके बाद देखिए जो है दूसरा क्वेश्चन है, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि ये देखिए अजन्ता की, ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, हाँ, अजन्ता के प्राकृतिक सौंदर्य का विकास कब से कब होता है? मतलब कि वहां जो होता है, मतलब कि सौंदर्य का, प्राकृतिक का विकास जो होता है वो किस महीने में होता है? जनवरी से मार्च में, अक्टूबर से दिसंबर में, जुलाई से सितंबर में, मार्च से जून में। तो ये जो देखिए जो मुख्य रूप से होता है वहां पे विकास वो अक्टूबर से सितंबर में होता है, अक्टूबर से सितंबर। तो अक्टूबर से सितंबर में आप लोग टिक लगा दीजिएगा। उसके बाद देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है, उसके बाद देखिए जैसे कि अजन्ता की अजन्ता की कुल कितनी गुफाएं हैं? देखिए यहाँ पे अजन्ता में जो है कुल गुफाओं की संख्या कहीं ना कहीं उनतीस है। कितना है? उनतीस। तो देखिए तीस, बत्तीस, उनतीस है, तो कितना? उनतीस में डायरेक्ट आप लोग लगा दीजिएगा ऐसे करके। उसके बाद है देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है कि अजन्ता की सबसे बड़ी बड़ी गुफा कौन सी है? सत्रहवीं गुफा, उन्नीसवीं गुफा, बारहवीं गुफा, पांचवी गुफा। यहाँ पे देखिए जो सबसे बड़ी गुफा है वो कहीं ना कहीं है उन्नीसवीं गुफा। तो क्या कौन सा? उन्नीसवीं गुफा। उन्नीसवीं गुफा में आप लोग टिक लगा दीजिएगा, ये उन्नीसवीं गुफा में टिक लगा दीजिएगा। उसके बाद है दूसरा देखिए कि अजन्ता, अजन्ता की सभी गुफा किस काल की है? मतलब अजन्ता की सभी गुफा है जो किस काल की है? तो वो देखिए मौर्य काल की, गुप्तकालीन, मुगल कालीन, हर्षवर्धन कालीन। तो ये जो जितनी गुफाएं हैं वो सब की सब जो है गुप्तकालीन गुफाएं हैं। तो ये लिख दीजिएगा आप लोग गुप्तकालीन में टिक लगा दीजिएगा, गुप्तकालीन गुफा है, ये गुप्तकालीन गुफा में हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया हुआ है कि निम्नलिखित, निम्नलिखित, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यह देखिए अजन्ता पहुंचने के लिए लिए स्टेशन के किस ग्राम में, मतलब कि किस ग्राम से होकर के वहां पे जाना होता है। तो इसका देखिए देखिए तक जाना पड़ता है। अजंता पहुंचने के लिए स्टेशन आ, स्टेशन से फरीदपुर नामक ग्राम तक जाना पड़ता है। देखिए उसके बाद है दूसरा जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अजंता अजंता जाते समय किस नदी को पार करना पड़ता है? अजंता जाते समय बघोरा बघोरा नदी को पार करना पड़ता है। बघोरा नदी को पार कीजिएगा तो उसके बाद पहुंच जाइएगा कहानी के अनुसार। उसके बाद देखिए है कि अजंता की घाटी में किस प्रकार का वन है? अजंता की घाटी में चारों ओर हरिसिंहार का वन है। यहाँ पे देखिए हरिसिंगार का वन प्रमुख रूप से पाया जाता है, तो आप लोग हरिसिंगार वन लिख दीजिएगा तो हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे देखिए अजंता की किस गुफा में केवल प्रार्थना या उपासना की जाती थी? अजंता की जो है स्तूप गुफा में केवल प्रार्थना या उपासना की जाती थी। इतना लिख दीजिएगा तो हो जाएगा आप लोग का। अजंता की किस गुफा में केवल स, आ, केवल संध्या के समय ही सूर्य की अंतिम किरणें प्रवेश करती है? देखिए ये जो है बोल रहा है कि जो अंतिम किरण में जब संध्या होता है तो किस में, पहली गुफा में अंतिम किरणें ही खाली क्या होती है, प्रवेश करती है, उसके बाद नहीं करती है। उसके बाद देखिए अजंता के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन कीजिए। तो देखिए प्राकृतिक सौंदर्य की दृष्टि से अजंता अद्वितीय है। नीचे नदी बहती है जिसमें बड़े बड़े शिलाखंड है, उनसे टकराते हुए पानी गुफाओं के ठीक नीचे एक कुंड में इकट्ठा होता है। घाटी में चारों ओर हरिसिंगार का वन है, साथ साथ और भी अनेक प्रकार के पुष्प और फल यहाँ उत्पन्न होते हैं। इसी कारण चित्र विचित्र पक्षी का एक मेला सा लगा रहता है, मतलब अनेकों पक्षी यहाँ पे आते रहते हैं। तो उसके बाद देखिए यहाँ जो है दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन कि अजंता के चित्र निर्माण की विधि का वर्णन कीजिए, मतलब कि चित्र निर्माण का विधि देखिए उल्लेख कीजिए। यहाँ पे देखिए अनंत हो गया तो यहाँ अजंता हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा अजंता, इसको अजमन स्वर ताक ताक कीजिएगा अजंता, ये इसको अजंता कर दीजिएगा, ये क्या कीजिएगा अजंता, और यहाँ पे जौ हो जाएगा, ये जौ, ये देखिए मिस्टेक हो गया, ये जौ होगा, ये जौ हो जाएगा, ये नौ नहीं होगा, जौ हो जाएगा, ये जौ हो जाएगा। अजंता के चित्र निर्माण के संक्षेप में इस प्रकार थी। अब देखिए किस प्रकार थी उसके बारे में बताया गया है। इसमें जो सबसे पहले दीवार में जहां चित्र करना होता था वहां पत्थर टर्कस खुरदुरा बना दिया जाता था, मतलब कि जहां पे वो होता था तो वहां क्या करता था, जाकर के टर्कस खुरदुरा बना दिया जाता था, जिस पर गोबर पत्थर का चूना और कभी-कभी धान की भूसी मिला दिया जाता था, जाने के गारे का आ, को लेवा चढ़ाया जाता था। यह लेवा चूने के पतले पलस्तर से ढका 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 जाता था और इस पर पर जमीन बांधकर लाल रंग की रेखा से चित्र टिप टिपे जाते थे जि, जिसमें बाद में रंग भरा जाता था। रंगों की योजना प्रसंग अनुकूल चित्त किया जाता था। आवश्यकता अनुसार उसमें विविध उसमें विविधता भी यथोचित हल्का सा सा लगा लगाकर चित्र के अवयवों में गोलाई, उभारी और गहराई दिखाई जाती थी। हाथ की मुद्रा, आंख की आंखों की चितवन से रंगों के लोच आदि से बहुत से भाव व्यक्त किया जाता है। मतलब आंख, हाथ से अलग अलग का किस प्रकार का चित्र है, किस प्रकार का मुद्रा है, उसे दर्शाया जाता था। इतना कर दीजिएगा तो हो जाएगा आप लोगों का। उसके बाद देखिए है जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के सोलहवीं गुफा के दो चित्रों का वर्णन कीजिए। मतलब दो चित्र जो है उल्लेखनीय, उसका वर्णन करना है। तो देखिए इसमें लिखना है, सोलहवीं गुफा के दो चित्र उल्लेखनीय है। गहरी रात में भगवान बुद्ध गृह त्याग करें, मतलब गृह त्याग करना मतलब घर को छोड़ करके चल रहे हैं। यशोधरा और उनके उनके संग शिशु राहुल सोया हुआ है। पास की परिचारिका पर भी निंद्रा ने मोह, मोहिनी आ, क्या है मोहिनी डाल रखी है। इस दृश्य पर एक निगाह डालते हुए बुद्ध देव अंकित किए गए हैं। इस दृष्टि में मोह ममता नहीं है, प्रस्तुत स्तुति उनका अंतिम त्याग अंकित है। यही इस कृति का रहस्य है। एक स्थान पर मरता हुआ राजकुमार का चित्र है। देखिए मरती हुई राजकुमारी का चित्र है और उसके बचा बचाने के सभी उपाय असंभव से आग व्यक्त हो गया है। मुहूर्त की अवस्था और आसपास पा, पास वालों को विकलता दर्शक को दरिद्रता को दर्शाया गया, दरिद्रता किए बिना नहीं रहती है, मतलब कि यह दिखाया गया। अजंता के सत्रहवीं गुफा में क्या है माता माता पुत्र के माता पुत्र के देखिए जो दिया हुआ है चित्र का वर्णन कीजिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पर एक तो माता और पुत्र का प्रसिद्ध चित्र है, किंतु इससे इससे चित्र विषय का आधा ही ज्ञान होता है। यहाँ तो हम इतना ही देख सकते हैं कि एक माता अपने पुत्र को किसी के आ, सामने आग्रह उपस्थित कर रही है और पुत्र भी अलीन पसार कर उस व्यक्ति के सामने उपस्थित है। बुद्धत्व प्राप्त करने पर जब भगवान भगवान पुनः कपिल वस्तु में आए तो उन्हें यशोधरा राहुल से बढ़कर और कौन सी भिक्षा दे सकती थी। आत्मसमर्पण को पराकाष्ठा का यह चित्र आना जोड़ नहीं रखता। मतलब बहुत ही सुंदर है, इतना सुंदर है कि उसका देखिए और कोई जोड़ नहीं रखता है। अब देखिए, जिन जातक कथाओं पर अजन्ता की चित्रकला आधारित है उनका संक्षिप्त वर्णन कीजिए। मतलब कि जो जिन जातक कथाओं पर अजन्ता की चित्रकला क्या आधारित है उनका संक्षिप्त में क्या है परिचय दीजिए, मतलब संक्षिप्त में परिचय देना है। यहाँ देखिए लिखिएगा कि यहाँ सदंत जातक की चित्र वाली भी बड़ी, अब देखिए क्या है, सुंदर है। बोधि बोधिसत्व एक जन्म में छह दांतों वाले श्वेत वर्ण गजराज थे। उनकी दो हथनियां थी, जिसमें से एक ने सौ सौतिया डाह वश आत्महत्या कर ली और एक ने राजा के घर जन्म लिया। इस जन्म में भी उनकी डाह कम न हुई और उसने व्याधों को गजराज का सिर ले आने को भेजा। यह जानकर वह आप व्याधाओं के सामने आ खड़े हुए। इसमें व्याधाओं पर बड़ा बड़ा प्रभाव पड़ा और वे राजकुमार को फुसलाने के लिए उनके छह दांतों काट काट लाए। इस बीच राजकुमार के मन में बड़ा प्रतियात हुआ। वह दांतों को देखकर ही को ही मूर्छित होकर गिर पड़ा। अब देखिए निर्देशानुसार उत्तर देना है, तो इसमें देखिए निर्देश जैसे दिया गया है, ये देखिए यहाँ पे जैसे कि निर्देश दिया हुआ है कि कला की अभिव्यक्ति के लिए जिन लोगों ने ऐसा अपूर्व स्थान को चुना उनके चरण में सत सत प्रणाम है। मतलब कि ऐसा सत सत प्रणाम करना चाहते हैं, तो उनका क्या कारण है कि सत सत प्रणाम करना चाहते हैं। देखिए यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? यह पंक्ति अजन्ता की चित्रकला चित्रकला पाठ से उद्धृत है। इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए। प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से लेखक कहते हैं कि अजन्ता की चित्रकला गुप्त काल का, काल में जो कलाओं का प्रदर्शन किया है, जबकि जबकि वह स्थान बहुत ही दुर्गम, उस स्थान में भी इतना सुंदर कलाओं प्रदर्शन देखकर उनका बा, बात चरणों में सत सत नमन करने की बात करता। मतलब कि बहुत ही चित्रकला बहुत ही सुंदर है, इतनी चित्रकला है उस दुर्गम स्थानों पे, सच में उनको देखिएगा तो आपको भी लगेगा कि उनके चरणों में सत, ना तो कोई टेक्नोलॉजी उस समय था, फिर भी इतना अच्छा चित्रकारी किया गया था वहाँ पे। उसके बाद देखिए उनके चारों ओर और कुछ है ही नहीं या हो ही नहीं रहा, मतलब कि ऐसा देख करके लग रहा है उनके चारों ओर कुछ हो ही नहीं रहा है और है ही नहीं। तो उनके लिए किस किसे संकेतित किया गया? और उनके लिए गौ, गौतम बुद्ध को संकेत किया गया। किसको किया गया है? गौतम बुद्ध को संकेत किया गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन है, इस पंक्ति का अभिप्राय स्पष्ट इस पंक्ति का अभिप्राय यह है कि वहाँ वहाँ कि गौतम बुद्ध के आसपास दानव उन्हें डराने धमकाने का प्रयत्न कर रहे हैं, किंतु वह साधना में मग्न है और उनके बातों पर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। वो, वो क्या यथाचित जैसे साधना में लगे हुए हैं। तो इसमें इतना लिख दीजिए तो जो प्रत्येक भारतीय को अपने वो उन अज्ञात पूर्वजों पर गर्व है, मतलब कि इसमें दिया गया जाएगा, इसे आप लोग को बताना पड़ेगा कि प्रस्तुत पंक्ति के लेखक का नाम, प्रस्तुत पंक्ति के लेखक का नाम राय कृष्णदास है। प्रत्येक भारतीय को किन पर गर्व है? प्रत्येक भारतीयों को अपने उन अज्ञात पूर्वजों पर गर्व करना चाहिए, क्योंकि ऐसे दुर्गम स्थान में बड़ी सुंदरता का कला परिचय दिया है। आज भी हम लोग और उनकी कलाओं को देखते ही रह जाएंगे। जब देखने के लिए जाएंगे तो क्या होगा, हम लोग देखते ही रह जाएंगे। तो गर्व होता है। भाषा बोध, देखिए भाषा बोध निम्नलिखित शब्दों से उपसर्ग और मूल शब्द। देखिए उपसर्ग में है जैसे अपूर्व, अपूर्व, सुसंबद्ध, सुसंबद्ध, अद्वितीय, अद्वितीय, यथो, यथो, यथा, यथोचित, यथोचित, प्रवृत्ति, प्रवृत्ति। अरे निम्नलिखित का प्रत्यय पृथक कीजिए। प्रत्यय में देखिए गुफा, गु, ए फाई, तो गुफाएं हैं तो गु, गुफा हो जाएगा, तो इतना कर दीजिएगा तो हो जाएगा आप लोगों का। पहाड़ियां, ई पहाड़ी, गहराई, ई गहराई। अरे निम्नलिखित में पर्यायवाचक शब्द देखिए प्रेम का प्रीति, प्यार, प्रे, प्रीति ने, धैर्य का धीरता, चित्त की स्थिरता, अग अवग्रता, पक्षी का पंछी, चिड़िया, परिंदा, घोड़ा तुरंग, घोटक हाय, तुरंग, तुरंगम, हाथी का गज, गजराज, गजेंद्र, और माता का अम्मा जननी जन्मदात्री। इतना लिख दीजिएगा तो हो जाएगा।